बात करते हैं कॉंग्रिस को लगने वाले जटकों की जी हाँ कवलनात को लगतार जटके पे जटका लग रहा है खास तोर पर छिनवारा में तो तमाम बड़े नेता ऐसे हैं जो बीजेपी का दामन थाम चुके हैं और MP प्रदेश अद्यक्ष वीडी शर्मा ने उन्हें सदस्ता दिलाई तस्वीरे उस वक्की दिखा रहे हैं जब सैक्रों कारक्रता के साथ जब अजय सक्सेना बीजेपी के दफ्तर पहुंच रहे थे उस वक्की ये तस्वीरे हैं अच्छी खासी संख्या में कांग्रिस के तमाम कार करता हू और समर्थकों को लेकरके दीपक शक्सेना बीजेपी दफ्तर गये और प्रदेश अद्यक्ष वीडी शर्बा ने उन्हें बीजेपी की सदस्ता दिलाई, आज सुभा दीपक सक्सेना ने भी कॉंग्रस से इस्तीफा दिया था, तो दीपक सक्सेना ने बकाइदा लेटर लिखा था, कॉंग्रस से इस्तीफा दिया था, उसके बाद उनके बेटे अजा सक्सेना बीजेपी दफ्तर पहुंचे और बीज कॉंग्रेस को शिंद्वाडा में बड़ा जटका लगा है और तवाम तरीके से हम देख सकते हैं मुख्यमंति मोहन यादो सर लगाता है लोग बीजेपी जॉइन कर रहे हैं मुझे इस बात की प्रसनता है कि एक के बाद एक सारे जिलो से भाश्पा के लोग जोईन कर रहे हैं और मुझे ज्यादा खुशी इस बात की है कि छिंद्वाडा की तो कोई विदान सवानी बची जहां हमारे भाश्पा में आने वालों का करम जारी नहीं हो मैं सब को बदे द चार सो बार फिर एक बार मोधी सरका तो अब की बार चार सो पार के साथ मुख्यवंति मोहन जादो असोस्तर दिख रहे हैं और इस पर से तोड़ पर यही के तो नजल आ रहे हैं कि मोधी जी के जमतका के तहरे तमाम जो कॉंग्रेस कार करता है वो मद्दपदेश में चार सो पार के नारे के साथ बीजेपी काम कर रहे है वो ही नारा कम से कम मद्दपदेश में साकार होता हुआ दिखाई दे रहा है विजन अबे के साथ तुछाब अन्यूश्टेट मत्पदेश चातिकर बपाल तो देखे इस तरीके से कमलनाथ को जटके पर जटका लग रहा है और देखे कमलनाथ के गढ़ छिंदवारा में सिंग मारी की कोशिश लगतार बीजेपी कर रही है और कमलनाथ के करीबियों को कही ना कही अपने पाले में लाने की जो लगतार कवायच चल रही है उसमें का प्रदेश अद्यक्ष वीडी शर्मा ने पार्टी की सदस्ता दिलाई झाल शर्मा ने पार्टी की सदस्ता दिलाई